हेलो प्रिय छात्रों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं बाल विकास के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। अगर आप CTET MP TET varg 3 की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को जरूर देखें और वीडियो के लास्ट में अपना स्कोर बताएं आपने कितने सही आंसर दिए। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, स्क्रीन पर आप यहां पर देख रहे हैं, गेट्स के अनुसार अनुभव द्वारा व्यवहार में परिवर्तन ही अभिप्रेरण है, समायोजन है, सीखना या चिंतन है। अगर आंसर जानते हैं तो कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर 121 का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो बच्चों नोट कर लें, क्वेश्चन नंबर 121 का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन थर्ड होगा, सीखना। नोट कर लें, गेट्स के अनुसार अनुभव द्वारा व्यवहार में परिवर्तन ही क्या है, सीखना है, ठीक है, गेट्स के अनुसार। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर 122, वेरी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है। सीखने की पठार के निराकरण के लिए क्या नहीं करना चाहिए? आंसर जानते हैं तो जल्दी से कमेंट करें। Very very most important question है 122, ठीक है। तो 122 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? ठीक है, सीखने के पठार के निराकरण के लिए क्या नहीं करना चाहिए? उसे दंडित नहीं करना चाहिए। अगर आप दंडित करेंगे तो बालक में डर डर अंदर बैठ जाएगा और बालक अधिगम नहीं कर पाएगा, ठीक है, भय बैठ जाएगा बच्चों के अंदर, इसलिए उसे दंडित नहीं करना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, वन क्वेश्चन नंबर 123, आंसर जानते हैं तो आप लोग कमेंट जरूर करेंगे। जिस वक्र रेखा में प्रारंभ में सीखने की गति तीव्र होती है और बाद में क्रमशः मंद होती जाती है उसे क्या कहते हैं? कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। 123, 123 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए होगा, उन्नतोदर वक्र होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 124, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। अनुबंधन की प्रक्रिया में प्रथम सोपान निम्नलिखित में से कौन सा है? जल्दी से कमेंट करेंगे। 124 का बच्चों करेक्ट आंसर क्या होगा? नोट कर लें, 124 का यहाँ पर करेक्ट आंसर बच्चों आपका ऑप्शन फर्स्ट होगा। नोट कर लें, 124 का करेक्ट आंसर फर्स्ट होगा, उत्तेजना, ठीक है। अनुबंध की प्रक्रिया में प्रथम सोपान निम्नलिखित में से कौन सा है? उत्तेजना आपका करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों अगर आप हमारे रेगुलर वीडियो पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बच्चों घंटी जरूर दबा दें। क्वेश्चन नंबर 125, निम्नलिखित में ऐसी कौन सी दशा ध्यान को आकर्षित करने की आंतरिक दशा नहीं है? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, कमेंट करेंगे बच्चों सही आंसर क्या होगा। Very very most important question है। 125 का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट होगा, उद्दीपन की स्थिति। नोट कर लें, क्वेश्चन नंबर 125, 125 का बच्चों फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इस क्वेश्चन नंबर 126, ठीक है।
संवेग की उत्पत्ति आदतों से होती है, मूल प्रवृत्तियों से होती है, शारीरिक विकास से होती है, संप्रत्याओं के निर्माण से होती है। करेक्ट आंसर क्या होगा जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर 126 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सेकेंड, संवेग की उत्पत्ति होती है आपकी मूल प्रवृत्तियों से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर 127, अभिप्रेरण के लिए अक्सर शब्द का भी प्रयोग किया जाता है। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, very very most important question है। आंसर किया होगा अगर आप जानते हैं तो कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर 127, 127 का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर किया होगा। अभिप्रेरण के लिए अक्सर आवश्यकता शब्द का प्रयोग किया जाता है। नोट कर लें, 127 का बच्चों सेकेंड ऑप्शन करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 128, ठीक है, बच्चों में संवेगात्मक समायोजन प्रभावी होता है व्यक्तित्व निर्माण में, कक्षा शिक्षण में, अनुशासन में, ये सभी। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। 128 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी होगा, ये सभी। नोट कर लें, बच्चों में संवेगात्मक समायोजन प्रभावी होता है। क्वेश्चन नंबर 128 का बच्चों डी आंसर करेक्ट होगा, ऑल अबव। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 129 बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, कमेंट करेंगे बच्चों सही आंसर क्या होगा। ठीक है, अधिगम के प्रक्रम में अभिप्रेरण करेक्ट आंसर क्या होगा। आपके पास चार ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर 129, 129 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी होगा। नोट कर लें, सीख नए सीखने वालों में अधिगम के लिए रुचि सृजन करना। नोट कर लें, 129 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका डी ऑप्शन होगा। Question number 133, 130 very very most important question है, कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। एक छात्र के अधिगम पर उसकी आर्थिक स्थिति का किस प्रकार प्रभाव पड़ता है। क्वेश्चन नंबर 130 का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, नोट कर लें। 130 का बी आंसर करेक्ट होगा, किसी प्रकार का प्रभाव नहीं पड़ता, यानी समझ लें किसी भी छात्र के अधिगम पर उसकी आर्थिक स्थिति का प्रभाव नहीं पड़ता है। नोट कर लें, question number 130 very very most important question है, एग्जाम में जरूर आ सकता है। क्वेश्चन नंबर 131 बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। काम की प्रवृत्ति पर सबसे अधिक बल किस मनोवैज्ञानिक ने दिया। क्वेश्चन नंबर 133 का बच्चों करेक्ट आंसर क्या होगा, कमेंट करें, वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 131 का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी होगा, सिगमंड फ्रायड ने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर 132, तत्परता का नियम अधिगम का किस प्रकार का नियम है। Very very most important question है, कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। तत्परता का नियम अधिगम का किस प्रकार का नियम है। क्वेश्चन नंबर 132 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट, यानी मुख्य नियम है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर 133, थार्नडाइक के अधिगम नियम में सर्वाधिक प्रधानता किसको है। Very very most important question है, आंसर जानते हैं तो कमेंट करेंगे। 133 का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा। ठीक है, बी होगा अभ्यास को, नोट कर लें, 33 का बी आंसर होगा। थार्नडाइक के अधिगम नियम में सर्वाधिक प्रधानता है अभ्यास को, जितना आप अभ्यास करोगे उतने अच्छे से अधिगम कर सकोगे। क्वेश्चन नंबर 135, निम्नलिखित में से किसके अनुकरण से बालक नया ज्ञान प्राप्त करता है? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। 135 वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है। 135 का बच्चों यहाँ पर डी आंसर करेक्ट होगा, उपरोक्त सभी, यानी निम्नलिखित में से अनुकरण से बालक नया ज्ञान प्राप्त करता है। शिक्षक हो चाहे दोस्त हो माता पिता हो, कोई भी अनुकरण करे बालक नया ज्ञान प्राप्त करेगा। ठीक है, अगर दोस्तों आंसर जानते हैं तो कमेंट जरूर करें, और आपको हमारे क्वेश्चन अच्छे लगते हैं, पढ़ाने का तरीका अच्छा लगता है तो आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेने के बाद घंटी जरूर दबा दें, जिससे कि जब भी हम लेटेस्ट वीडियो बनाएंगे आपको हमारा नोटिफिकेशन मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर 136, अस्पष्टता के नियम में विचार होते हैं, स्पष्ट, अस्पष्ट, सामान्य, उपरोक्त में से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 136 का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट होगा, नोट कर लें स्पष्ट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर 137, सन अठारह सौ उन्यासी में वुंट ने किस विधि को व्यवहारिक व्यवहारिक प्रयोग में के रूप में आरंभ किया? Very very most important question है। 137 का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका सेकेंड होगा, प्रयोगात्मक विधि। नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर 138, अभ्यास, अनुभव एवं प्रशिक्षण द्वारा व्यवहार में परिवर्तन लाना क्या कहलाता है? कमेंट करेंगे सही आंसर किया होगा। Very very most important question है। 138 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर किया होगा, 4 होगा, अधिगम होगा, नोट कर लें, अनुभव एवं प्रशिक्षण द्वारा व्यवहार में परिवर्तन आपका अधिगम कहलाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, कमेंट करेंगे बच्चों सही आंसर किया होगा। वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है। निम्नलिखित में से आदत होती है संवेदनात्मक क्रिया, मूल संवेगात्मक क्रिया, पूर्व अनुभवों की पुनरावृत्ति, उपरोक्त सभी। आंसर जानते हैं बच्चों तो जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर 139, 139 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन आपका सी करेक्ट होगा। ठीक है, निम्नलिखित में से आदत होती है पूर्व अनुभवों की पुनरावृत्ति। ठीक है, अगर आप पूर्व अनुभवों को बार बार अपने दैनिक जीवन में रिपीट करते हो, पुनरावृत्ति करते हो, तो उसे ही तो आदत कहते हैं। ठीक है, हैबिट, हैबिचुअल। क्वेश्चन नंबर 140 है स्क्रीन पर, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, कमेंट करेंगे बच्चों सही आंसर क्या होगा। ठीक है, ज्ञानात्मक अधिगम, गामक अधिगम, संवेगात्मक, संवेदनात्मक अधिगम किया है। अधिगम के प्रकार, अधिगम की अवस्था, अधिगम की प्रकृति, अधिगम स्थानांतरण। कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। Question number 140 very very most important question है बच्चों, जल्दी से कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर 140 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट, उपरोक्त सभी अधिगम के प्रकार हैं। ठीक है, तो दोस्तों अगर आपको हमारे क्वेश्चन अच्छे लगते हैं तो आप लोग वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बच्चों घंटी जरूर दबा दें, जिससे कि जब भी हम आपके लिए नया वीडियो बनाएंगे या लाइव क्लास लेंगे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा।
आप हमारे चैनल के माध्यम से CTET, UP TET, MP TET वर्ग 3, Rajasthan TET, Bihar TET, Maharashtra TET की तैयारी कर सकते हैं। इसके अलावा केवीएस और सुपर टेट की भी तैयारी कर सकते हैं। तो आप सभी सपोर्ट करें, हमारी टीम आपके लिए और अच्छा प्रयास करेगी। ठीक है, वीडियो अच्छा लगता है लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you.